Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 के लिए अभी तक 25 लाख से भी ज्यादा स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, ये न्यूज आपने सुन ली होगी। हालाँकि इसका जो कंफर्म आंकड़ा है वो सिक्सटीन ऑफ मार्च 24 के बाद में आएगा। स्टेट वाइज कितने कैंडिडेट ने registration किया है ये सूचना हमें 16 मार्च 24 के बाद मिलेगी, क्योंकि इसकी लास्ट डेट 16 मार्च 24 है। अगर हम पिछला आंकड़ा देखते हैं उसमें तो 23 में टोटल 20 लाख 87,462 कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था और उसमें 20 लाख 38,596 कैंडिडेट अपीयर हुए थे, यानी कि टोटल एब्सेंट कैंडिडेट थे वो 48,866 थे। ऐसे ही हम 22 की बात करें तो 22 में टोटल registered Candidates थे वो थे 18 लाख 72,373 और इसमें अपीयर कैंडिडेट थे वो 70 लाख 74,571 थे। इसमें एब्सेंट थे 1 लाख 7,772। इसी प्रकार से 21 का देखें हम तो 16 लाख 14,777 कैंडिडेट ने registration किया था और 20 में 15 लाख 97,435 में registration किया था और 19 में 15 लाख 19,375 ने registration किया था। अभी इस साल 25 लाख कैंडिडेट्स ने registration किया है अभी तक। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप भी ये 20 लाख का आंकड़ा देख करके टेंशन में हो गए होंगे। हालाँकि ये आंकड़ा काफी ज्यादा है, लेकिन आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। टेंशन लेने की आवश्यकता इसलिए नहीं है कि अगर आपकी तैयारी ठीक चल रही है तो कंपटीशन सिर्फ 3 लाख स्टूडेंट में ही है, 3 लाख स्टूडेंट में ही कंपटीशन है। अगर यहाँ पर मान लो 23 भी होते, 23 लाख भी अपीयर होते या registration करते तो भी कंपटीशन 3 लाख में ही होना था, क्योंकि जो स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं और जो कंपटीशन वाले स्टूडेंट हैं वो तो सिर्फ 3 लाख ही हैं। इसलिए आपको ये जो 25 का आंकड़ा काफी ज्यादा है इसको लेकर के टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट इसी आंकड़ा को देखकर भी पढ़ाई कम कर देते हैं, उनके टेस्ट में मार्क्स कम आते हैं, उनको देखकर भी ये पढ़ाई कम कर देते हैं। और यही टाइम है, इस समय स्टूडेंट अगर डिप्रेशन में आता है या फिर कोई गलत कदम उठाता है या फिर तैयारी कम करता है तो यही 3-4 रीजन होते हैं, उनके मार्क्स कम आने, डेली जो प्रैक्टिस टेस्ट होता है उसमें मार्क्स कम आने हैं, या फिर ये जो आंकड़ा है वो देख के, या फिर ये सोच के बैठ जाते हैं कि मेरा तो इस बार सिलेक्शन नहीं होगा।
सुबह के दस बजे।
तो इस प्रकार से स्टूडेंट पढ़ाई कम कर देते हैं। इससे पहले वो काफी जोश सोश में रहते हैं, लेकिन यहाँ आकर के इस स्टेज में आकर के जहाँ स्टडी की जरूरत है वहाँ स्टडी वो कम कर देते हैं। अब मैं आपको बताऊँ कि मान लो 25 लाख से स्टूडेंट ने registration किया है, 25 लाख से से ज्यादा स्टूडेंट ने registration किया है और इसमें जो अपीयर होंगे वो 24 लाख कैंडिडेट अपीयर होंगे, ऐसा हम आंकड़ा मान के चल रहे हैं। मान लो 24 लाख कैंडिडेट नीट की एग्जाम में इस साल अपीयर होंगे, ये हम मान लेते हैं। तो इसमें टेंशन वाली बात क्यों नहीं है ये मैं आपको बता देता हूं। हर साल जो क्वालिफाई कैंडिडेट्स होते हैं वो 40 परसेंटाइल कैंडिडेट्स होते हैं, यानी कि जिस कैंडिडेट के 40 परसेंटाइल हैं, परसेंटेज नहीं सॉरी परसेंटाइल हैं, वो कैंडिडेट्स इसमें क्वालिफाई होते हैं नीट की एग्जाम के लिए। अब इसमें क्या होता है कि इसमें मान लेते हैं हम कि 24 लाख कैंडिडेट बैठे हैं इसमें, तो इसमें अगर जनरल कैटेगरी की बात करें तो 50 परसेंटाइल यहाँ कैंडिडेट्स क्वालिफाई होते हैं जनरल कैटेगरी में, और ओबीसी एससी एसटी में 40 परसेंटाइल के कैंडिडेट इसमें क्वालिफाई होते हैं। तो हम मान लेते हैं कि 24 लाख कैंडिडेट इस बार एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं। तो इन 24 लाख कैंडिडेट्स में 12 लाख कैंडिडेट ही इस एग्जाम को अपीयर कर पाएँगे, यानी कि 12 से 13 लाख कैंडिडेट ही इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएँगे, क्वालिफाई कर पाएँगे। इतने सारे कैंडिडेट ही इसको क्वालिफाई कर पाएँगे। अब जब इतने सारे कैंडिडेट्स इसको क्वालिफाई कर रहे हैं तो बचे हुए स्टूडेंट बच गए आपके 12 लाख स्टूडेंट फिर बच गए जो कंपटीशन में यहाँ आ गए। इन 12 लाख कैंडिडेट के 50% ऐसे कैंडिडेट्स होते हैं जो इस साल ट्वेल्थ के साथ में एग्जाम दे रहे हैं नीट का, या फिर आ, वो ड्रॉपर हैं लेकिन पिछली बार भी उनका स्कोर इतना नहीं आया था, तैयारी इस साल भी इतनी अच्छी नहीं है जितनी अच्छी होनी चाहिए थी, तो वो ऐसे 50% कैंडिडेट्स निकल जाते हैं इसमें। तो 12 लाख कैंडिडेट्स में 6 लाख कैंडिडेट ऐसे हैं जो अच्छी तरीके से तैयारी कर रहे हैं, अभी तक अच्छी तरीके से तैयारी कर रहे हैं। अब इन 6 लाख कैंडिडेट्स में भी 50% ऐसे कैंडिडेट निकल जाएँगे जो 2023 तक तो अच्छी तैयारी कर रहे थे, लेकिन 2024 में वो डिप्रेशन में आ गए या फिर उन्होंने सोच लिया मेरा तो इस बार होगा नहीं, मैं इतनी ज्यादा तैयारी क्यों करूँ क्योंकि मेरे तो मार्क्स भी कम आ रहे हैं, इतने लाख कैंडिडेट ने registration किया है, मेरा कहाँ नंबर आएगा। ये सोच के ऐसे जो सिक्स लाख कैंडिडेट हैं वो ये मान के बैठ लेते हैं कि इस बार तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, मैं अगली बार तैयारी करूँगा। यानी कि पहले तो वो तैयारी अच्छी कर रहे थे, अच्छे मार्क्स भी आ रहे थे, तैयारी भी अच्छी कर रहे थे, लेकिन अभी वो डिप्रेशन में आ गए। अभी उन्होंने ये मान लिया कि मेरा तो इस बार नहीं होगा, मैं अगली बार तैयारी करूँगा, अगली बार के लिए तैयारी करूँगा, ये एग्जाम मैं इसी बार ऐसे देखने के लिए ही करूँगा। तो इसमें बच गए आपके तीन लाख स्टूडेंट्स। कंपटीशन इन तीन लाख स्टूडेंट में ही है, इन तीन लाख स्टूडेंट में ही कंपटीशन है। और अभी जो स्टूडेंट अच्छी तैयारी कर गया, ये दो महीने में भी खूब रात दिन की मेहनत कर गया, वो ये नहीं सोच रहा है कि मेरे कितने भी मार्क्स आए, चाहे डीपीपी में कितने भी मार्क्स आए, टेस्ट सीरीज में कितने भी मार्क्स आए, मैं इनकी तरफ में बिल्कुल ध्यान नहीं दूँगा, मेरे को तो इस बार डॉक्टर बनना ही बनना है। ये अगर जिस स्टूडेंट में जज्बा है वो स्टूडेंट निकलेगा और ये कंपटीशन रहेगा तीन लाख में, ये कंपटीशन रहेगा तीन लाख में। इन तीन लाख स्टूडेंट में जो जितनी ज्यादा तैयारी करेगा, जिसमें जितना ज्यादा कॉन्फिडेंस है, वो government medical college में admission ले लेगा इस बार और उसका admission कंफर्म हो जाएगा। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको इन तीन लाख स्टूडेंट में कंपटीशन करना है। आपके लिए तो ये ही अपीयर्ड कैंडिडेट हैं इस साल के लिए, न कि 25 लाख 24 लाख अपीयर कैंडिडेट हैं। आप तो इन्हीं तीन लाख में से आपको कंपटीशन करके तैयारी करनी है। मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद है, वो ये मकसद है कि आपको बिल्कुल इस 25 लाख के आंकड़े से बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपको तैयारी करना है। ये दो महीने में आप इतनी अच्छी तरीके से तैयारी करो कि आपका सिलेक्शन अवश्य होगा, कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि यही ऐसा टाइम होता है। मैंने काफी सालों से मैं नीट को ऑब्जर्व करके करते हुए आ रहा हूं, स्टूडेंट के बीच में रहता हूं, कौन स्टूडेंट कितनी तैयारी करके कौन से टाइम में सिलेक्शन ले जाता है ये मैं अच्छी तरह से जानता हूं। तो ये जो दो महीने के अंदर जो स्टूडेंट अच्छी तरह से पढ़ाई कर गया, टेंशन फ्री होकर के, क्योंकि यहाँ आते आते स्टूडेंट टेंशन में आ जाता है और वो पढ़ाई कम कर देता है। वो ये मान के बैठ जाता है कि मेरा तो इस बार सिलेक्शन होगा नहीं, मेरे तो मार्क्स ही कम आ रहे हैं, इतने सारे 25 लाख स्टूडेंट ने registration कर दिया है, मेरा कहाँ नंबर आएगा, मैं तो अगले साल तैयारी करूँगा। आपको ऐसा नहीं सोचना है, आपको एक ही एम रखना है कि मेरे को डॉक्टर बनना है और इसी साल बनना है, मैं अच्छी तरीके से तैयारी करके डॉक्टर बनूँगा। मैंने ऐसे बच्चे भी देखे हैं कि ये जो आपके टेस्ट सीरीज में मार्क्स कम आ रहे हैं, आपके मैंने एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, इन टेस्ट सीरीज से इतना कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है उन बच्चों पे जो ये दो महीने में मेहनत करते हैं।
तो मैं भी इसी आशा के साथ में ये वीडियो क्लोज कर रहा हूं कि आप भी मेहनत करेंगे और जब आप मेहनत करेंगे तो आप अवश्य ही सफल होंगे। इसी के साथ ये वीडियो मैं एंड कर रहा हूं। Best of Luck और ईश्वर से कामना करता हूं कि आपका इस बार अच्छे medical college में admission हो। Again best of luck.